Hello everyone, welcome to mim skin care. आज मैं body lotion की रिव्यू करूंगा। body lotion का नाम है Meghdoot ayurvedic moisturising body lotion. ये त्वचा को अधिकतम नमी प्रदान करने में मदद करता है, जिससे त्वचा नरम, चिकनी, हाइड्रेट हो जाती है। स्वस्थ कोमल त्वचा के लिए आप इस body lotion का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पूरा फायदा पाने के लिए सही समय पर मॉइस्चराइजर लगाना बहुत ज़रूरी है? जी हाँ, मॉइस्चराइजर लगाने का भी एक सही समय होता है। हम अधिकतम हाइड्रेशन के लिए body lotion लगाने का सबसे अच्छा समय बताते हैं, वो है शावर लेने के बाद। Meghdoot ayurvedic moisturising body lotion aloe vera, बादाम का तेल, एप्रिकट का तेल का एक प्रभावी संयोजन है, जो त्वचा के रूखेपन को दूर करने में मदद करता है। ब्राह्मी हल्दी के प्राकृतिक अर्क से समृद्ध है, जो त्वचा की टोन को कम करने में मदद करता है और आपको एक नरम चमक देता है, त्वचा को ताजगी और पोषण प्रदान करता है। body lotion की कुछ बूंदों को चेहरे, गर्दन और शरीर के अन्य हिस्से पर लगाएं। अवशोषित होने तक मालिश करें और body lotion के नियमित उपयोग से त्वचा की चमक में सुधार होता है और शुष्क त्वचा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप सर्दियों के अलावा समर के टाइम में भी body lotion का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके पैकेजिंग बहुत ही अच्छे हैं। ये पंपिंग बोतल में आता है और मुझे लोशन की कंसिस्टेंसी बहुत ही पसंद है। बहुत अधिक तरल नहीं है, तुरंत लगाया जाए तो ये त्वचा पर बहुत जल्दी अवशोषित हो जाता है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट की तरह त्वचा पर चिपचिपा नहीं बैठता है। तो ये प्रोडक्ट उन लोगों के लिए सबसे अच्छा होगा जो चिपचिपा अनुभव पसंद नहीं करते हैं और body lotion लगाने से डरते हैं। उसके लिए ये body lotion सबसे ज़्यादा बेस्ट है।